जय श्री महाकाल दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube channel shabar mantra channel में आप सभी को जो है स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए लेके आया हूँ शनिदेव का बहुत ही तीव्र मंत्र है, जिसके मात्र जपने से आपके तमाम जो है संकट दूर हो जाएंगे। आज जो हमारा जो मंत्र है वो है कुष्ठ रोगों के लिए। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा जो कुष्ठ हो जाता है, कुष्ठ रोग जिसको देहाती भाषा में बोलते हैं फूल हो गया है या बोलते हैं वाइट दाग हो गया है, उसको कुष्ठ रोग बोलते हैं। आज हम उस कुष्ठ रोग को जो है शनि मंत्र द्वारा आज मैं आपको बताऊंगा कि शनि देव की कृपा से उस रोग को कैसे ठीक किया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए, और बेल आइकन के बटन को दबा लें। मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो है बहुत ही तीव्र मंत्र है shabar mantra. दोस्तों, जो मैं लेके आता हूँ shabar mantra हमारे चैनल पे, यह बहुत ही तीव्र मंत्र होता है। तो ये आपको मैं बताना चाहूँगा। अब देर न करके आगे जो है बता रहा हूँ आपको, क्योंकि ज़्यादा देरी करेंगे तो वीडियो बहुत बड़ा बन जाता है। कुष्ठ रोग ये जो है यह एक त्वचा रोग है, वंशाकृत होता हुआ रोग यह जो है बहुत, इससे मुक्त पाने के लिए बहुत ही परेशानी होती है। इसका मंत्र द्वारा, जो शनि देव के मंत्र द्वारा मैं आज इसका निदान बताऊंगा। सन शनि देव की जो कृपा से आपका जो है मंत्र द्वारा कुष्ठ रोग सही हो जाएगा। शनि मंत्र श्रद्धा पूर्वक आपको जपना है दोस्तों, और यह मंत्र शनिवार शनिवार के दिन मंत्र का अनुष्ठान करना है। जो है शनि मंत्र, उसको आपको शनिवार के दिन, दिन शनिवार होना चाहिए। आपको एक शनि यंत्र कहीं से भी प्राप्त करना है। शनि यंत्र, जो शनि यंत्र प्राण प्रतिष्ठा रहनी चाहिए। नहीं प्राण प्रतिष्ठा है तो आप किसी मतलब सुनार की दुकान पे तांबे या मतलब लोहे पे शनि यंत्र की स्थापना करवा लीजिए तो सबसे अच्छी बात। नहीं तो आप शनि देव का एक फ़ोटो ले लीजिए, फ़ोटो आप लेके आइए। शनिवार के दिन आपको एक अच्छे से जो है आसन लगाइए शनिदेव का।
ऊंचा थोड़ा होना चाहिए, तख्ती बनाना, छोटा से तख्ती पे शनिदेव का काला कंबल बिछा के उस पर आसन बिछाएं और उस पर यंत्र रखें, या तो आपके पास फ़ोटो है उसको रखें और आप उस पर यंत्र स्थापित करके जो है शनिदेव को प्रणाम करें अच्छे से और गणेश पूजन, गुरु पूजन कर लें दोस्तों। उसके बाद आपको जो है <clears throat> जो हम मंत्र बता रहे हैं इसको आपको जपना है। मंत्र जप आप करेंगे आपका बहुत तीव्र ही आपका कुष्ठ रोग जो है सही हो जाएगा, जो आपका कुष्ठ रोग है। या तो आप मंत्र को जो यो है यंत्र, जो यंत्र है आप उसको बना भी सकते हैं। आप भोजपत्र ले लीजिए, भोजपत्र पे जो है, भोजपत्र लेने के बाद काली स्याही शुद्ध एकदम, मतलब यूज ना किया हो, या स्केच पेन, काला स्केच पेन ले लीजिए, या तो अनार की कलम से अष्टगंध की स्याही से जो है रचना कीजिए। और यह जो है रचना करने के बाद आप जो है, मैं अब बता देता हूँ आपको, मंत्र बता देता हूँ दोस्तों, मंत्र ध्यान से सुनिए। मंत्र है ओम ऐं ह्रीं श्रीं शनिश्चराय नमः। मंत्र आपको मैं वापस एक बार बता देता हूँ। मंत्र अच्छी तरह से आप कंठस्थ कर लीजिए और इस मंत्र का शनिवार के दिन आपको एक माला, कम से कम एक माला डेली आपको इस मंत्र का जो है जाप करना है। और जैसे ही आप इसका जाप करेंगे आपको बहुत शीघ्र ही लाभ दिखाई देगा। तो मंत्र वापस मैं आपको एक बार बता देता हूँ दोस्तों, ओम ऐं ह्रीं श्री शनिश्चराय नमः। ओम ऐं ह्रीं श्रीं शनिश्चराय नमः। मंत्र दोस्तों आपको मैंने बता दिया, वापस मैं आपको बता देता हूँ, ओम ऐं ह्रीं श्रीं शनिश्चराय नमः यह मंत्र है। इस मंत्र को आप 108 बार, मतलब एक माला डेली फेरना है। दोस्तों अगर एक माला आप डेली फेरेंगे तो आपके जो कुष्ठ रोग हैं वो समाप्त हो जाएंगे। इसके साथ दोस्तों मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। जय श्री महाकाल। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है।